हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे पत्र लेखन के समय ध्यान देने योग्य बातें। पत्र लिखते समय हमें कौन-कौन सी बातों को ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पे पहला पॉइंट हमने लिखा हुआ है, पत्र में लिखने वाले तथा पाने वाले दोनों के नाम तथा पते का उल्लेख होना चाहिए, साथ ही दिनांक भी लिखनी चाहिए। और पत्र लिखने वाले का नाम तथा पत्र पाने वाले दोनों का नाम और पता होना चाहिए उसमें। और जो दूसरा पॉइंट है यहाँ पे, पत्र लिखते समय अपनी आयु के साथ साथ पत्र प्राप्त करने वाले व्यक्ति की आयु का भी ध्यान रखना चाहिए, साथ ही उसकी योग्यता आदि का भी ध्यान रखा जाना चाहिए कि आपसे बड़ा है कि छोटा, आप किस प्रकार से पत्र को लिख रहे हैं। तीसरा पॉइंट है, पत्र का विषय स्पष्ट होना चाहिए कि आप जो पत्र लिख रहे हैं किस विषय में लिख रहे हैं। और जो यहाँ पे चौथा पॉइंट है हमारा, पत्र में अनावश्यक बातों को सम्मिलित नहीं किया जाना चाहिए। पांचवा पॉइंट है यहाँ पे, पत्र की भाषा का विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए, पत्र हमें ईजी वे में एकदम लिखना चाहिए। जो छठा पॉइंट है यहाँ पे, पत्र लेखन में लेखन सुंदर एवं स्वच्छ होना चाहिए। जो सातवां पॉइंट है यहाँ पे, पत्र को इस प्रकार समाप्त किया जाना चाहिए कि उसका संदेश स्पष्ट हो सके कि पत्र का उद्देश्य क्या है। इस प्रकार आपको पत्र लेखन के समय ध्यान देने योग्य बातें सभी अपने माइंड में रखनी चाहिए कि हम पत्र किस प्रकार से लिख रहे हैं। सो स्टूडेंट, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे।